हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल KAVINDRA BHAIYA पर। तो दोस्तों, आज हम लोग कक्षा छः का गृह शिल्प यानी कि गृह विज्ञान पढ़ेंगे। आज हम लोग पाठ एक पढ़ेंगे। हमारे पाठ का नाम है स्वास्थ्य। तो आज हम लोग इस पाठ से अभ्यास प्रश्न और बहुविकल्पीय प्रश्न देखेंगे। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं, बहुविकल्पीय प्रश्न। इसमें सही विकल्प को चुनिए। पहला प्रश्न है, अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। तो देखिए इसमें चार ऑप्शन दिए हैं, उसमें से जो सही होगा उसे सही ट्रिक लगा देंगे या फिर इसमें से सही को चुनना है। तो देखिए है क नंबर, अत्यधिक भोजन करना, देर तक सोना, दवा का सेवन करना, या फिर ग नंबर है नियमित व संतुलित दिनचर्या का पालन करना। तो हमें अच्छे स्वास्थ्य के लिए नियमित व संतुलित दिनचर्या का पालन करना आवश्यक है। चलिए अगला देखते हैं, प्रश्न दो नंबर है, सुबह उठकर सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए? तो देखिए क नंबर है शौच करना, शौच जाना चाहिए, या फिर भोजन करना चाहिए, या नहाना चाहिए, या मोबाइल चलाना चाहिए। तो देखिए सुबह उठकर सबसे पहले हमें शौच जाना चाहिए। चलिए अगला देखते हैं, प्रश्न दूसरा है अति लघु उत्तरीय प्रश्न। इसमें क नंबर प्रश्न है, हमें उत्तम स्वास्थ्य के लिए कितने घंटे सोना चाहिए? तो इसका उत्तर हो जाएगा, हमें उत्तम स्वास्थ्य के लिए कम से कम छः से सात घंटे तक सोना चाहिए। ख नंबर प्रश्न है, सूर्योदय से पूर्व उठने क्यों आवश्यक है? यह क्वेश्चन कर रहा है कि सूर्योदय से पूर्व यानी कि पहले, सूर्योदय यानी कि सूर्य निकलने से पहले हमें क्यों उठना आवश्यक होता है? तो चलिए उसका उत्तर देखते हैं, अच्छे स्वास्थ्य के लिए सूर्योदय से पूर्व उठना आवश्यक है। चलिए अगला नंबर प्रश्न देखते हैं, तीन नंबर लघु उत्तरीय प्रश्न। इसमें क नंबर प्रश्न है, सुखी परिवार किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा, उस परिवार को सुखी परिवार कहा जाता है जिसके सदस्यों में पूर्ण तालमेल हो, सबका स्वास्थ्य उत्तम हो, परिवार की जरूरतों के अनुसार आय हो, शिक्षा का वातावरण हो और बुरी आदतों से सब दूर हो। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, ख नंबर, प्रताप का स्वास्थ्य क्यों खराब हुआ? तो इसका उत्तर हो जाएगा, प्रताप का स्वास्थ्य उचित खान पान के अभाव में और अनियमित दिनचर्या के कारण खराब हुआ। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, चार नंबर दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। इसमें क नंबर प्रश्न है, स्वस्थ स्वास्थ्य किसे कहते हैं? अच्छे स्वास्थ्य के क्या लक्षण हैं?
तो इसका उत्तर हो जाएगा पूर्णतः विकार रहित अच्छी शारीरिक स्थिति स्वास्थ्य कहलाती है। अच्छे स्वास्थ्य के निम्नलिखित लक्षण हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं वो कौन-कौन से लक्षण हैं। तो देखिए, पहला है निरोगी शरीर, स्वस्थ दांत, विकसित मांसपेशियां, चिकने चमकीले और मजबूत केश, शरीर का पुष्ट होना, रोग प्रतिरोधक क्षमता होना, कार्यों को लगन एवं मेहनत से करना, अच्छी भूख लगना, भरपूर नींद लेना, सकारात्मक सोच। और सात नंबर है शरीर तंत्रों की सही क्रिया। और आठ नंबर है आयु के अनुसार भार व लंबाई होना। चलिए दोस्तों अगला नंबर देखते हैं, ख नंबर प्रश्न, उत्तम स्वास्थ्य के लिए आप किन किन बातों का ध्यान रखेंगे? तो इसका उत्तर हो जाएगा उत्तम स्वास्थ्य के लिए निम्न बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। तो चलिए देखते हैं वो कौन कौन सी बातें हैं। प्रातःकाल सूर्योदय से पूर्व जगना, शौच, स्नान आदि के निवृत्त होकर हल्का फुल्का व्यायाम करना, जैसे टहलना, दौड़ना, रस्सी कूदना आदि। नाश्ते में पौष्टिक चीज़ें जैसे अंकुरित अन्न, फल, दूध, दलिया आदि लेना। दिनचर्या ऐसी बनाना कि उसमें दिन भर के कार्यों के अलावा खेलकूद व मनोरंजन भी अनिवार्य रूप से शामिल हो। भरपूर मेहनत करना और छः से सात घंटे तक गहरी नींद लेना। भोजन में हरी पत्तेदार सब्जियां, दाल, सलाद, रोटी, चावल, दही जैसे पदार्थों को शामिल करना जरूरी है। तो दोस्तों अच्छे स्वास्थ्य के लिए हमें इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।